assalamualaikum friends, welcome to my cooking with ApS. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वेज डोसा। इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और ये बहुत ज़्यादा क्रंची बनकर तैयार होता है। सिर्फ दो मिनट में ये डोसा बनकर तैयार हो जाता है। इसे खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और चटपटा भी लगता है। घर में बड़े को तो पसंद आएगा ही, मगर हाँ बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए अपने घर में। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक बड़ा बॉल ले लिया है। इसमें डेढ़ कप चावल का आटा ले लेते हैं। आपके पास चावल का आटा नहीं है तो चावल को दो घंटे के लिए भिगो दें, उसके बाद ग्राइंडर में पीस दें। तो यहाँ पर एक बड़ा चम्मच बेसन ऐड करना है। अब इसमें मैं सब्जियाँ ऐड करने वाली हूँ। तो सब्जियों को हमने बहुत बारीक चॉप कर लिया है। तो जैसे यहाँ पर हमने जो शिमला मिर्च लिया है वो आधा कप है। गाजर यहाँ पर हमने जो लिया है वो आधा कप है। एक बड़ा साइज़ का प्याज, दो छोटी साइज़ की हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच अदरक, आधा कप हरी धनिया। सब्जियाँ अपने पसंद के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। चौदह से पंद्रह करी पत्ते, इसे भी हमने बारीक काट लिया है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करना है। तो यहाँ पर हमने एक छोटी चम्मच साबुत ज़ीरा ऐड कर दिया है और आधी छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और नमक पसंद के मुताबिक ऐड करना है। ये बैटर बहुत ज़्यादा पतला बनता है तो आप नमक यहाँ पर कम ऐड करें तो ज़्यादा बेहतर है। तो आगे आप नमक को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसे मिक्स कर लेना है, उसके बाद पानी डालकर इसे अच्छे से फेंट लेना है। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो इसमें और पानी मैं मिलाऊंगी और पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको मैं आगे दिखाऊंगी कि इसे कितना पतला रखना है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो इस डोसे को बनाने के लिए इसी तरीके से बैटर तैयार किया जाता है। और आप यहाँ पर नमक ज़रूर टेस्ट करें, अगर इस पॉइंट पर अगर नमक कम लगे तो ऐड कर सकते हैं। तो इसे हमने तैयार कर लिया है, तो चलिए इसे फटाफट बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने पहले से तवा रख दिया था और तेल ज़्यादा नहीं यहाँ पर लेना है, बस चारों तरफ से तवे पर ग्रीस कर लेना है। अब इसमें डालने से पहले घोल को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद जिस तरीके से मैं डाल रही हूँ बस उसी तरीके से आपने भी फॉलो करना है। अगर हम इस डोसे को बनाते हैं तो इसे चारों तरफ से डालते हैं। अगर वो मार्केट में जो डोसा मिलता है, मसाला डोसा, बटर डोसा, उसे बीच से अप्लाई करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस पर बहुत अच्छा कलर आ चुका है और ये काफ़ी क्रंची हो गया है। तो ये हमारा डोसा बनकर तैयार हो गया है। तो इसे निकाल लेते हैं और इसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर तेल ऐड करेंगे सेंटर पर। अब उसी तरीके से इसे भी बना लेना है। जहाँ पर जगह खाली दिख रहा है वहाँ पर थोड़ा-थोड़ा बैटर लेकर उसे फिल कर सकते हैं, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। बस ज़्यादा बैटर नहीं लेना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा और ये डोसा मोटा नहीं बनता है। तो देखिए कलर चेंज हो चुका है।
थोड़ा और इंतज़ार करते हैं गोल्डन कलर आने का। तो आप देख सकते हैं कि बीच में कलर गोल्डन हो रहा है। इसी तरीके से चारों तरफ से कलर जब गोल्डन हो जाए तो इसे पलट लेना है। ये देखिए इस पे काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है, तो इसे भी पलट लेते हैं और इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं दूसरे बर्तन में। तो इसमें इसी तरीके से जितने भी बैटर हैं, आपका जितना भी डोसा बने इसी तरीके से बना लेना है। और आप कोशिश करें कि ये बहुत ज़्यादा पतला डोसा बने। अब इसमें कलर आने का इंतज़ार कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कलर चेंज हो चुका है, तो इसे पलट लेते हैं। ये देखिए इसे हमने बहुत ज़्यादा पतला बनाया है, तो इसे भी निकाल लेते हैं। अब इसे आप कोई भी चटनी या दही के साथ खा सकते हैं। ये देखिए बहुत ज़्यादा क्रंची बनकर तैयार हुआ है और ये बहुत ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। आप लोगों को ये ज़रूर पसंद आएगा। वेज डोसा बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।